जारी है, दुनिया के अनेग भारत भी इस लड़ाय के दोरान बहुत बड़ी पीड़ा से गुज़रा है, हम में से कई लोगों ने अपने परीजनों को, अपने परीचितों को खोया है, ऐसे सभी परिवारों के साथ मेरी पूरी सम्वेदना हैं, साथियों, बीते सो वर्सों में आई, यह सबसे बड़ी महामारी है, तरास्दी है, इस तरह की महामारी आधूनिक विश्व ने न देखी थी, न अनुभव की थी, इतनी बड़ी वैस्विक महामारी से हमारा देश, कई मोर्चों पर एक साथ लड़ा है, कोविड अस्पताल बनाने से लेकर, आईस्यू बेट्स की संख्या बढ़ानी हो, भारत में वेंटिलेटर बनाने से लेकर, टेस्टिंग लेप्स का एक बहुत बड़ा नेट्वर्क तयार करना हो, कोविड से लड़ने के लिए, बीते सबा साल में ही, देश में, एक नया हेल्थ इंफ्रास्ट्रॉक्चर तयार किया गया है, सेकंड वेव के दोरान, अप्रेल और मई के महने में, भारत में, मेडिकल ऑक्सिजन की डिमाण, और कल्कुनिय रुप से बढ़ गई थी, भारत के इतिहास में कभी भी, इतनी मात्रा में, मेडिकल ऑक्सिजन की जरुरत, कभी भी, महसुष नहीं की गई, इस जरुरत को पूरा करने के लिए, युद्ध स्तर पर काम किया गया, सरकार के सभी तंत्र लगे, अक्सिजन रेल चलाई गई, एरफोर्स के विमानों को लगाया गया, नव सेना को लगाया गया, बहुती कम समय में, लिक्वीड मेडिकल अक्सिजन के प्रोडुक्शन में, दस गुना से जादा बढ़ाया गया, दुनिया के हर कौने से, जहां कहीं से भी, जो कुछ भी उपलब्द हो सकता था, उसको प्राप्त करने का भर्सक प्रयास किया गया, लाया गया, इसी तरह, जरूरी दमाओं के प्रोडुक्शन को, कहीं गुना बढ़ाया गया, विदेशों में जहां भी दवाईया उपलब्द हो, वहां से उन्हें लाने में कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ी गई, साथियों, कोरोना जैसे अद्रश्य और रूप बदलने वाले दुश्मन के खिलाप लड़ाई में सबसे प्रभावी हत्यार कोवीड प्रोडुकॉल है, मास्क, दोगज की दूरी और बाकी सारी सावधानिया उसका पालन ही है, इस लड़ाई में वैक्सिन हमारे लिए सुरक्षा कबच की तरह है, आज पूरे विश्व में वैक्सिन के लिए जो मांग है, उसकी तुलना में उत्पादन करने वाले देश और वैक्सिन बनाने वाली कमपनिया बहुत कम हैं, इनी इनी हैं, कलपना करिए कि अभी हमारे पास भारत में बनी वैक्सिन नहीं होती, तो आज भारत जैसे विशार देश में क्या होता? आप पिछले 50-60 साल का इतिहाद देखेंगे, तो पता चलेगा कि भारत को विदेशों से वैक्सिन प्राप्त करने में बसंकों लग जाते थे, विदेशों में वैक्सिन का काम पूरा हो जाता था, तब भी हमारे देश में वैक्सिनेशन का काम सुरू भी नहीं हो पाता था, पोलियो की वैक्सिन हो, स्मॉल पॉक्स जहां गाव में हम उसको चेचक कहते हैं, चेचक की वैक्सिन हो, हैपिटाइटिस B की वैक्सिन हो, इनके लिए देश वास्यों ने दसकों तक इंतजार किया था, जब 2014 में देश वास्यों ने हमें सेवा का उसर दिया, वैक्सिनेशन का कवरेज दुहजार चौधा में भारत में वैक्सिनेशन का कवरेज सिर्फ सीर्फ 60% सिर्फ पांच छे साल में ही वैक्सिनेशन कवरेज 60 प्रतिशत से बढ़कर 90 प्रतिशत से भी जादा हो गई 60 से 90 यानि हमने वैक्सिनेशन की स्पीड भी बढ़ाई और दायरा भी बढ़ाया हमने बच्चों को कही जान लेनवा बिमारियों से बचाने के लिए कई नए टिकों का भी भारत के टिका करना भ्यान का हिस्सा बना दिया हमने इसली किया क्योंकि हमें हमारे देश के बच्चों की चिंता थी गरीब की चिंता थी गरीब के उन बच्चों की चिंता थी जिने कभी टीका लगी नहीं पाता था हम शत्र प्रतिशत टीका करन कवरेज की तरब भड़ रहे थे कि कोरोना वाइरस ने हमें घेर लिया देश नहीं, दुनिया के सामने, फिर पुरानी आशंकाएं घिरने लगी, कि अब भारत कैसे इतनी बड़ी आबादी को बचा पाएगा? लेकिन साथियों, जब नियत साफ होती हैं, निती स्पस्ट होती हैं, निरंतर परिश्रम होता है, तो नतीजे भी मिलते हैं। हर आशंका को दर किनार करके, भारत ने एक साल के भीतर ही, एक नहीं, बलकि दो मेड इन इंडिया वैक्सिन लॉंच कर दी। हमारे देश ने, देश के वैज्ञानिकों ने दिखा दिया, कि भारत बड़े बड़े देशों से पीछे नहीं है। आज जब मैं आप से बात कर रहा हूँ, तो देश में तेईस करोड से ज़्यादा वैक्सिन की डोज दी जा चुकी हैं। बहुत ही कम समय में वैक्सिन बनाने में सफलता हासिल कर लेंगे। इसी विश्वास के चलते, जब हमारे वैज्ञानिक अपना रिसर्च वर्क करी रहे थे, तभी हमने लॉजिस्ट्रिक्स और दूसरी तैयारिया शुरू कर दी थी। आप सब भली भाती जानते हैं कि पिछले साल, याने एक साल पहले, पिछले साल अप्रिल में, जब कोरोना के कुछी हजार केस थे, उसी समय वैक्सिन टांस्पोर्स का गठन कर दिया गया था। भारत में, भारत के लिए वैक्सिन बनाने वाली कंपनियों को सरकार ने हर तरह से सपूर्ड किया। वैक्सिन निर्माताओं को क्लीनिकल ट्राइल में मदद की गई, रिसर्ट और डेवलप्मेंट के लिए जरूरी फंड दिया गया। हर स्तर पर सरकार उनके साथ कंदे से कंधा मिला कर चली। आत्म निर्भर भारत पैकेज के तहट मिशन कोविड सुरक्षा के मार्दम से भी उन्हें हजारों करोड रुपे उपलब्द कराए गए। पिछले काफी समय से देश लगातार जो प्रयास और परिशम कर रहा है उससे आने वाले दिनों में वैक्सिन की सप्लाई और भी जादा बढ़ने वाली हैं। आज देश में साथ कंपनियां विभिन्न प्रकार की वैक्सिन का प्रोडॉक्षन कर रही हैं। तीन और वैक्सिन का ट्रैल भी एडवांस स्टेज पर चल रहा है। वैक्सिन की उपलब्दता बढ़ाने के लिए दूसरे देशों की कंपनियों से भी वैक्सिन खरेद्य की प्रक्रिया को तेज किया गया है। इधर हाल के दिनों में कुछ एक्सपर्स द्वारा हमारे बच्चों को लेकर भी चिंता जताई गई हैं। इस दिशा में भी दो वैक्सिन का ट्रायल तेजी से चल रहा है। इसके अलावा अभी देश में एक नेजल वैक्सिन नेजल वैक्सिन पर भी रिसर्च जारी है। इसे सिरीन से न देकर नाक में स्प्रे किया जाएगा। देश को अगर निकट भविश में इस वैक्सिन पर सफलता मिलती है तो इससे भारत के वैक्सिन अभ्यान में और जादा तेजी आएगी। साथियों इतने कम समय में वैक्सिन बनाना अपने आप में पूरी मानवता के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है। लेकिन इसकी अपनी सिमाय भी है। वैक्सिन बनने के बाद भी दुनिया के बहुत कम देशों में वैक्सिनेशन प्रारम हुआ। और ज्यादा तर सम्रुद्ध देशों में ही शुरू हुआ। WHO ने वैक्सिनेशन को लेकर गाइडलाइंस दी। वैज्यानिकों के वैज्यानिकों ने वैक्सिनेशन की रुपरेखा रखी। और भारत ने भी जो अन्य देशों की बेस्ट प्राक्रिसिस थी। विश्व स्वास्त संगर्षन WHO के मानक थे उसी आधार पर चरण बद तरीके से वैक्सिनेशन करना तहे किया। केंद्र सरकार ने मुख्यमंत्रियों के साथ हुई अनेकों बैठकों से जो सुझाओ मिले। संसत के विविन दरों के साथ्यों द्वारा जो सुझाओ मिले। उसका भी पुरा ध्यान डखा। इसके बाद ही ये तै हुआ कि जिने कोरोना से जादा खत्रा है उन्हें प्रात्विक्ता दी जाएगी। इसलिए ही हेल्थ वर्कर्स, फ्रंट लाइन वर्कर्स, साथ वर्ष की आयू से जादा के नागरीक, बीमारियों से ग्रत्रीत, पैतालिस वर्ष से जादा आयू के नागरीक, इन सभी को वैक्सिन पहले लगनी शुरू हुए। आप कल्पना कर सकते हैं कि अगर कोरोना की दूसरी वेव से पहले हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन नहीं लगी होती, तो क्या होता? सोचिये, हमारे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाप को वैक्सिन ना लगी, तो क्या होता? अस्पतालों में सफाई करने वाले हमारे भाई बहनों को, एंबुलन्स के हमारे ड्राइवर्स भाई बहनों को वैक्सिन ना लगी होती, तो क्या होता? ज्यादा से ज्यादा हेल्थ वर्कर्स को वैक्षिनेशन होने की वज़त से ही वो निश्चिन्थ होकर दूसरों की सेवा में लग पाएं, लाखों देश वास्यों का जीवन बचा पाएं लेकिन देश में कम होते कोरोना के मामलों के बीच, केंद्र सरकार के सामने अलग अलग सुझाओ भी आने लगे, बिन्द बिन्द मांगे होने लगी, पूछा जाने लगा, राज्य सरकारों को छूट क्यों नहीं दी जा रही है, राज्य सरकारों को लॉक डाउन की छूट क्यों नहीं मिल रही है, One size does not fit all जैसी बाते भी कही गई दलिल ये दी गई कि सम्विधान में चुकी हेल्थ आरोग्य प्रमुक रूप से राज्य का विशय है इसलिए अच्छा है कि सब राज्य ही करें इसलिए इस दिशा में एक सुरुवात की गई भारत सरकार ने एक ब्रहत गाइडलाइन बना कर राज्यों को दी ताकि राज्य अपनी आवशक्ता और सुविधा के अनुसार काम कर सके स्थानिय स्तर पर कोरोना करिफ्यू लगाना हो माइक्रो कंटेन्मेंट जोन बनाना हो इलाज से जुड़ी व्यवस्ताएं हो भारत सरकार ने राज्यों की इन मांगों को स्विकार किया साथियों इस साल 16 जन्वरी से शुरू होकर अप्रिल महिने के अन्त तक भारत का वैक्सिनेशन कारक्रम मुख्य तह केंद्र सरकार की देख रख में ही चला सभी को मुप्त वैक्सिन लगाने के मार्क पर देश आगे बढ़ रहा देश के नागरिक भी अनुशाथन का पालन करते विए अपनी बारी आने पर वैक्सिन लगवा रहे थे इस बीच कई राज्य सरकारों ने भी कहा कि वैक्सिन का काम डीसेंट्रलाइज किया जाएं और राज्यों पर छोड़ दिया जाएं तरह तरह के स्वर उठे जैसे कि वैक्सिनेशन के लिए एज ग्रूप क्यों बनाए गए कि दूसरी तरफ किसे ने कहा कि उम्र की सीमा आखिर केंद्र सरकार ही क्यों तै करें कुछ आवाजे तो ऐसी भी उठी कि बुजुर्गों का वैक्सिनेशन पहले क्यों हो रहा है बाती भाती के दभाव भी बनाए गए देश के मीडिया के एक वर्ग ने इसे केम्पेंड के रूप में भी चलाया साथ्यों काफी चिंतन मनन के बाद इस बात पर सहमती बनी कि राज्य सरकारें अपनी तरब से भी प्रयास करना चाहती है तो भारत सरकार को क्यों इतराज हो और भारत सरकार इतराज क्यों करे राज्यों की इस मांग को देखते हुए उनके आग्रह को ध्यान में रखते हुए 16 जनवरी से जो विवस्ता चली आ रही थी उसमें प्रोग के तोर पर एक बढ़लाव किया गया हमने सोचा कि राज्ये ये मांग कर रहे हैं उनका उत्सा है तो चलो भाई 25 प्रतिशत का काम उन्हीं को सौपरुत कर दिया जाए उन्हीं को दे दिया जाए स्वाबावी क्या है एक माई से राज्यों को 25 प्रतिशत काम उनके हवाले कर दिया गया उसे पुरा करने के लिए उन्होंने अपने अपने तरीके से प्रयास भी किये इतने बड़े काम में किस तरह की कठिनाईयां आती हैं यह भी उनके ध्यान में आने लगा उनको पता चला पूरी दुनिया में वैक्सिन की क्या स्थिती है इसकी सच्चाई से भी राज्य परिचीद हुए और हमने देखा एक तरफ मई में सेकंड वेव दूसरी तरफ वैक्सिन के लिए लोगों का बढ़ता रुजान और तीस्री तरफ राज्य सरकारों की कठिनाईयां मई में दो सब्ता बित्ते बित्ते कुछ राज्य खुले मन से ये कहने लगे कि पहले वाली व्यवस्ता ही अच्छी थी दीरे दीरे इसमें कई राज्य सरकारें जूरती चली गई वैक्सिन का काम राज्यों पर छोड़ा जाए जो इसकी वकालत कर रहे थे उनके विचार भी बदलने लगे एक अच्छी बात रही कि समय रहते राज्य पुनर विचार की मांग के साथ फिर आगे आए राज्यों की इस मांग पर हमने भी सोचा कि देश्वाश्यों को तकलीफ ना हो सुचारू रूप से उनका वैक्सिनेशन हो इसके लिए एक मै के पहले वाली यह एक मै के पहले सोला जन्वरी से अप्रिल अंतर तक जो व्यवस्ता थी पहले वाली पुरानी व्यवस्ता को फिर से खुल लागू किया जाए साथियों आज यह निर्ण लिया गया है कि राज्यों के पांस वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी यह व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइडलेंज के अनुसार आवशक तैयारी कर लेगी संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जून को ही अंतर राश्य योग दिवस भी हैं 21 जून सोमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरीद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्त करवाएगी गरीब हो निम्न मद्यंबर्ग हो मद्यंबर्ग हो या फिर उच्चवर्ग भारत सरकार की अभ्यान में मुप्त वैक्सिन ही लगाई जाएगी हाँ जो व्यक्ति मुप्त में वैक्सिन नहीं लगवाना चाहते प्राइवेट अस्पताल में वैक्सिन लगवाना चाहते हैं उनका भी ध्यान रखा गया है देश में बन रही वैक्सिन में से 25 प्रतिशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाएं, ये व्यवस्ता जारी रहेगी. प्राइवेट अस्पताल वैक्सिन की निर्धारित कीबत के उपरांत एक डोज पर अधिक्तम एक सो पचास रुप्य ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे. इस्टी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा. साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, प्राप्य आपदम न व्यथते कदाचित, उद्योगम अनू इच्छती चा प्रमत्त अर्थात, विजेता आपदा आने पर उससे परेशान होकर हार नहीं मानते, बल्कि उद्यम करते हैं, परिश्रम करते हैं, और परिश्थिती पर जीत हांसिल करते हैं. कोरोना से लड़ाई में 130 करोड से अधिक भारतियों ने अभी तक की यात्रा आपसी सहयोग दिन रात महनत करके तै की हैं, आगे भी हमारा रास्ता, हमारे स्रम और सहयोग से ही मजबुत होगा. हम वैक्सिन प्राप्त करने की गती भी बढ़ाएंगे और वैक्सिनेशन अभ्यान को भी और गती देंगे. हमें याद रखना है कि भारत में वैक्सिनेशन की रप्तार आज भी दुनिया में बहुत तेज हैं, अनेग विक्षित देशों से भी तेज हैं. हमने जो टेक्नोलोजी प्लेट्फॉर्म बनाया है, कोविन उसकी भी पूरी दुनिया में चर्चा हो रही हैं. अनेएक देशों ने भारत के इस प्लेट्फॉर्म को इस्तिमाल करने में रूची भी दिखाई हैं. हम सब देख रहे हैं कि वैक्षिन की एक एक डोज कितनी महत्वपून हैं, हर डोज से एक जिंदगी जुड़ी हुई हैं. केंद्र सरकार ने ये व्यवस्ता भी बनाई हैं कि हर राज्य को कुछ सब्ता पहले ही बता दिया जाएगा कि उसे कब कितनी डोज मिलने वाली हैं. मानवता के इस पवित्र कार्य में वाद विवाद और राजनितिक छीटा कसी से ऐसी बातों को कोई भी अच्छा नहीं मानता है. वैक्सिन की उपलब्दता के अनुसार, पूरे अनुसासन के साथ वैक्सिन लगती रहे, देश के हर नागरी तक हम पहुँच सके, ये हर सरकार, हर जनप्रतिनी दी, हर प्रसासन की सामुहिक जिम्मेदारी है. प्रिय देश वाक्षियों, टीका करण के अलावा, आज एक और बड़े फैसले में, उस फैसले से मैं आपको अवव्यत कराना चाहता हूँ. पिछले वर्ष, जब करोना के कारण, लोकडाउन लगाना पड़ा था, तो प्रधान मंत्री गरीब कल्यान, अन्य योजना के तहर, आठ महिने तक, असी करोड से अधिक देशवासियों को, मुप्त राशन की ववत्ता हमारे देश ने की थी, इस वर्ष भी, दूसरी बेव के कारण, मैं और जून के लिए भी, इस योजना का विस्तार किया गया था, आज सरकार ने फैसला लिया है, कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान, अन्य योजना को, अब दिपावली तक, आगे बढ़ाये जाएगा, महामारी के इस समय में, सरकार गरीब की हर जरुवत के साथ, उसका साथ ही बनकर खड़ी है, यानि नवंबर तक, असी करोड से अधिक देशवासियों को, हर महिने तय मात्रा में मुप्त अनाज उपलब दक्त होगा, इस प्रयास का मकसद यही है, कि मेरे किसी भी गरीब भाई बहन को, उसके परिवार को भूखा सोना न पड़े, साथियों, देश में हो रहे, इन प्रयासों के बीच, कई छेत्रों से वैक्सिन को लेकर, भ्रम और अफ़ाओं की जानकारी, चिन्ता बढ़ाती है, यह चिन्ता भी मैं आपके सामने व्यक्त करदा चाहता हूँ, जब से भारत में वैक्सिन पर काम शुरू हुआ, तब ही से कुछ लोगों द्वारा ऐसी बाते कही गई, जिससे आम लोगों के मन में शंका पैदा हो, कोशिच यह भी हुई, कि भारत के वैक्सिन निर्मारताओं का हौसला पस्थ पढ़ जाए, और उनके सामने अनेक प्रकार की बाधाएं आए, जब भारत की वैक्सिन आई, तो अनेक माध्यमों से शंका आशंका को और बढ़ाया गया, वैक्सिन न लगवाने के लिए भाती-भाती के तर्क प्रचारित किये गए, इने भी देश देख रहा है, जो लोग वैक्सिन को लेकर आशंका प्रदा कर रहे हैं, अफ्वाएं फेला रहे हैं, वो भोले-भाले-भाई-बहनों के जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं, ऐसी अफ्वाओं से सतर्क रहने की जरुवत हैं, मैं भी आप सबसे समाज के प्रदुद्द लोगों से, युवाओं से अनुरोध करता हूं, कि आप भी वैक्सिन को लेकर जागरुकता बढ़ाने में सहयोग करें, अभी कई जगहों पर कोरोना करफू में ढिल दी जा रही हैं, लेकिन इसका मट्रब ये नहीं कि हमारे बीच से कोरोना चला गया है, हमें सावधान भी रहना है और कोरोना से बचाव के नियमों का भी सक्ति से पानन करते रहना है, मुझे पूरा विश्वास है, हम सब कोरोना से इस जंग में जीतेंगे, भारत कोरोना से जीतेगा, इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी देश्वासियों का बहुत बहुत धन्यवाद. देश को समर्पित किया था पिछले साल अपरेल में, और ये सीधी तरस्वेरे आप देख रहे हैं.